हेलो एवरीवन, आज हम सिर्फ 500 ग्राम आंवले से आंवले की तीन बहुत ही यूज़फुल रेसिपीज़ बनाएँगे जो कभी भी ख़राब नहीं होती हैं। मैंने 500 ग्राम आंवले लिए हैं। देखिए अच्छे आंवले आजकल मार्केट में आ रहे हैं। इन आंवलों को मैंने धो लिया है और अच्छी तरह से इनको पोंछ लिया है। अब हम एक थाली लेंगे और एक ना ये ग्रेटर लेंगे और इसमें ये जो मोटे छेद है ना, इसको हम यूज़ करेंगे और इससे हम आंवलों को एक बार घिया कस कर लेंगे। ये देखिए मोटे वाले उससे हमें करना है और इसकी बहुत ही शानदार रेसिपी आज बनने वाली है जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, बालों के लिए, स्किन के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो ये देखिए इस तरह के मोटे-मोटे इसके लच्छे जो हैं वो तैयार हो जाएँगे और हमें इसी तरीके से ये 500 ग्राम आंवले जो हैं इनको पूरे का पूरा हमें घिया कस कर लेना है। तो ये देखिए हमारे आंवले जो हैं ये तैयार हो गए हैं। अब इसकी जो गुठलियाँ हैं ना, इनको भी हम रखेंगे, इनको भी हम यूज़ करेंगे, बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं। और अब देखिए जो आंवला हमने घिया कस किया है इसको मैं दो हिस्सों में बांट रही हूँ। आधा हिस्सा अभी हम यूज़ करेंगे, आधी की हम दूसरी रेसिपी बनाएँगे। तो ये एक हिस्सा मैंने रख दिया है। अब देखिए यहाँ पर ये जो आंवला ग्रेट किया है इसमें मैं एक चुकंदर ले रही हूँ, बीट रूट। बीट रूट भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, इसको भी हम इसी तरह से इसमें ग्रेट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसके भी बहुत ही बढ़िया से लच्छे बन रहे हैं। और ये रेसिपी तो इतनी tasty बनती है कि सबको ही पसंद आती है। मैंने जितनी बार बनाया है लोग मुझे घर से आकर ले गए हैं और इसकी बहुत डिमांड करते हैं। तो ये रेसिपी तो कभी भी ख़राब नहीं होती। अब देखिए आज इसमें हम बिल्कुल भी शुगर नहीं डालेंगे। मैंने यहाँ पर देसी मिश्री ली है और मिश्री को मैंने मिक्सी में एक बार पीस लिया है, तो इसका पाउडर बन गया है। तो यहाँ पर 250 ग्राम समझ लीजिए आंवले थे और एक चुकंदर था, इसमें मैं 6 चम्मच जो है ये मिश्री के पाउडर के डाल रही हूँ। और 2 बड़े चम्मच यहाँ पर मैंने सौंफ को कूट लिया है, दरदरा सा कूटा है, बिल्कुल बारीक नहीं कूटा है। और यहाँ पर अब 1 चम्मच मैं डाल रही हूँ काला नमक। काला नमक का इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और 1 चम्मच ही यहाँ पर मैंने सेंधा नमक डाला है। आप इसकी जगह सिंपल वाला नमक भी डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर सेंधा नमक डाल रही हूँ। अब इस सारे मिक्सचर को एक बार हम अच्छी तरह से मिला देंगे। देखिए कितना सुंदर इसका कलर निकल कर आया है। और अब हमें क्या करना है कि ये जो हमने तैयार किया है मिक्सचर, इसको या तो किसी पॉलीथीन के ऊपर या थाली में ही आप ना छाया में सुखाएँगे। इसको धूप में हमें बिल्कुल भी नहीं सुखाना, इससे इसका कलर डल पड़ जाता है, तो हम इसको छाया में ही रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने छः पत्ते जो लिए हैं, ये पान के पत्ते हैं, पाँच छः पत्ते पान के फ्रेश पत्ते हैं, इनको मैंने ले लिया है। और इसका पीछे वाला जो है ना, ये डंठल सा होता है, इसको हम निकाल देंगे, अलग कर देंगे। ये देखिए सबका डंठल हम निकाल देंगे और उसके बाद इन सारे पत्तों को एक बार हम फोल्ड कर लेंगे।
ये पान के पत्ते हैं और बनारसी पान जो होता है ना वही है। अब इस एक कैंची लेंगे और इसके हम बिल्कुल पतले पतले स्लाइस काटेंगे। ये देखिए बिल्कुल पतला पतला हमें इसको काटना है और ये सारे पान के पत्ते भी हमने काट लिए हैं। ये देखिए बिल्कुल बारीक हमने कर लिए हैं और इनको भी हम ना एक तरफ रख देंगे, छाया में ही इनको भी हमें सुखाना है। बाद में मैं बताऊंगी कि इसका हम यूज़ कैसे करेंगे। अब इसके बाद जो आधा हमने आंवला ग्रेट किया हुआ रख दिया था इसको हम ले लेंगे। और ये देखिए अब हमने एक बर्तन लिया है, उसके ऊपर मैंने एक कॉटन का कपड़ा रखा है और इस कॉटन के कपड़े के ऊपर ये ग्रेट किया हुआ आंवला जो है हम डाल देंगे। ये सारा आंवला जो है एक ही बार में इसमें डल जाएगा। और इसको अब हम ना कपड़े को इस तरह से फोल्ड करके हल्के हाथ से इसे दबाएंगे। इसका हमें पूरा रस नहीं निकालना है, इसका हमें हल्का सा रस निकालना है, क्योंकि इस आंवले को अभी हम और यूज़ करेंगे और इसका हल्का हल्का जो दबाने से जूस निकलेगा बस उतना ही हम निकालेंगे। इसीलिए मैंने ना मोटे वाले से किया था, क्योंकि बारीक से हम करते तो सारा जूस एक ही बार में निकल जाता, लेकिन मुझे इसका पूरा जू-, जूस नहीं निकालना है। तो ये देखिए जूस हमारा तैयार हो गया है। इसको एक बॉटल में अभी हम डाल देते हैं। ये देखिए आधी बॉटल से थोड़ी सी कम है, इतना जूस हमारा निकल गया है 250 ग्राम आंवले से। इसको भी अभी हम एक साइड पर रख देते हैं। अब ये जो आंवले हमने इस कपड़े से निचोड़ कर रखे थे इनको हम इस थाली में ही डाल लेंगे, क्योंकि आंवले के बारे में ऐसा कहा जाता है कि आंवले की हर, आंवले का हर पार्ट जो है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और इसको आप चाहे गर्म कर लो, कुछ भी कर लो, ये कभी ख़राब नहीं होता, इसके गुण कभी नष्ट नहीं होते। अब यहाँ पर मैंने इतना सा अदरक लिया है, 2 पीस अदरक के हैं और इस अदरक को भी मैं इसी ग्रेटर से इसमें घियाकस कर लूँगी। ये देखिए मैंने इसमें अदरक को भी ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हम थोड़े से इसको अच्छी तरह से मिला देते हैं और इसमें अब हम थोड़े मसाले मिलाएंगे। यहाँ पर 1 चम्मच मैंने सेंधा नमक लिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग भी आप नमक डाल सकते हैं। और इसके बाद 1 चम्मच ही यहाँ पर मैंने काला वाला नमक लिया है, ये देखिए। और यहाँ पर अब मैंने 1 चम्मच ही यहाँ पर अजवाइन ली है। अजवाइन को थोड़ा सा हथेली पर हम क्रश कर लेंगे और इसको भी इसमें हम मिला देंगे। अच्छी तरह से इस सारे मिक्सचर को हम मिला देंगे ताकि मसाले जो हैं अच्छे से इसमें मिल जाएं। आप चाहें तो इसमें हींग भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर सिर्फ अजवाइन डाली है। और ये वाला जो मिक्सचर है इसको अब हम धूप में सूखने के लिए रख देंगे। देखिए 3 दिन के बाद जिसमें हमने बीट रूट डाला था, ये हमारा आंवला जो है बिल्कुल सूख चुका है। और इसका अब हम देखिए कितना बढ़िया इसका हम माउथ फ्रेशनर तैयार करेंगे। और ये पान के पत्ते हैं, ये भी सूख चुके हैं, इसको भी हम इसमें मिला देंगे। देखिए ये तो इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है। आंवला और बीट रूट का जो माउथ फ्रेशनर हम बनाते हैं, ये रेसिपी इतनी बढ़िया है। और यहाँ पर देखिए Colourful sauf भी ली है मैंने, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीज़ें डाल सकते हैं। और थोड़ी सी यहाँ पर सिल्वर कलर की sauf ली है, इससे भी बच्चे बहुत अट्रैक्टिव होते हैं। सबसे बड़ी बात क्या है कि ये रेसिपी जो आंवले की है, इसको बच्चे बहुत खुशी से खाते हैं, मांग मांग कर खाएंगे। आप बना बना कर थक जाएंगे और बच्चे इसको मांगना नहीं छोड़ेंगे, ये इतनी tasty बनती है। और दूसरा जो हमने आंवला नमकीन था जिसमें हमने अदरक ग्रेट किया था, ये भी सूख चुका है। ये amla pachak हमारा तैयार हो गया है। देखिए ये इतना बढ़िया है कि कभी किसी के पेट में दर्द हो, कभी थोड़ी हमें डाइजेशन की प्रॉब्लम हो, तो आप इसे ले सकते हैं। और ये जो रस था, अब मैं बताती हूँ इस रस का हम यूज़ कैसे करेंगे। इस रस में देखिए आधी बॉटल से थोड़ा सा कम है, इसमें हम थोड़ा सा पानी मिला देंगे। और पानी मिलाने के साथ आप इसमें एलोवेरा का जूस भी मिला सकते हैं, आप इसमें हनी भी मिला सकते हैं, आप इसमें गिलोय का रस भी मिला सकते हैं। और इसको आप सुबह के समय लीजिए, ये हमारी हेल्थ के लिए, हमारे बालों के लिए बहुत ही गुणकारी है। तो आंवले।